और खबर विकास नगर से जंतर मंतर पर चल रहे महिला पहलवानों के धरने को लेकर कॉंगर्स पार्टी ने विकास नगर में केंडल मार्च निकाला समादाता आनिल दोडेशी रिपोर्ट जन्तर मंतल दिलनी पर चल रहे महिला पहलबानों वा अन्य पहलवानों के धर्ने वा आरोपी कुष्टी संग के अध्यक्ष पर कारवाही की मांग को लेकर सबसद शमी प्रकाश के नित्रत्त में कॉंगर्स जनों ने केंडल मार्च पहाडी कली चौक से मुख्य बाजार में कॉंगर्स के कारे करता शहर कॉंगर्स के पूर्वर्ध्यक्ष व वर्तमान सभासद सभी व्रकाश के नित्रत्त में पहाडी कली चौक पर एक अत्र हुए यहां शाम साड़े साथ बजे महिला भाहलवानों की नियाई की मांग करते हुए मुख्य बाजार विकास लगर में क चर्ख बल्ध recognize प्हाडी कली चौक से प्रारम्ब होकर रामकुमार्स चौक या वह पहाडी कली चौक से नारे बाजी करते हुए पहाडी चौक पर आकर समाब्थ हुआ कॉंगरस जनों को समुद्ध करते हुए सबासब चमी प्रकाश ने कहा जिन महिला पाहलवानों ने भारत की कुष्टी को एक पहचान दी वो विश्मिस्तर पर मैडल जीत कर भारत का मान बढ़ाया आज वा अपनी स्वभिमान अपनी इज़त की लड़ाई के लिए सरको पर बैठी है वा बेटी बचाओ का नारा देने वाली सरकार चुप है उन्होंने कहा आज पूरे देश में महिलाओं का अपमान किया जा रहा है और भारती जन्ता पार्टी के लोग उसमें समलित हैं उन् सरकार में शामिलने दाउन का सोशल करने का काम कर रहे हैं परंतु पुधानमंत्री जी बात बात पर मन की बात करने वाले आज मौन हैं इस तरह के क्रत्व से देश शर्मिंदा है इस तवीके से आरोफ और उसके फुक्ता सबूत सरकार के सामने रखे लेकिन अरोजंतर मस्तर में लगवा के एक महीने से दर्णाय पर बैटे हुए हैं लेकिन आज उनका धमन करने का काम सरकार कर रही है और उन्हें कोई विश्वास पे लेकर काम नहीं किया जारा प्राच क्या उन्हें नहीं किया जा सकता है क्या उन करणे कानूनी नहीं के अरोफ बैटे हों कोई का अपनी सबर्त solves आरा करें शेयर करें सब्सक्राइब करें